आगामी विधानसवा चुनाओं को देखते हुए दो दिवसी नेरू सांस्कृतिक भवन सेक्टर वन में पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए चुनाओं की तयारी को लेकर दो दिवसी प्रसिक्षन कारिक्रम के आयोजन काज अंतिम दिन रहा विधानसवा चुनाओं दो हजार तईज को शांति पून निस्पक्ष वा निर्भिक करने के लिए दुर्ग पुलिस अधिक्षक सलप सिन्हा ने चले के समस्त पुलिस अधिकारियों वा पुलिस कर्मियों को चुनाओं के संबंध में सेक्टर वन में प्रसिक्षन दिया आगामी चुनाव प्रक्रिया में अपनी निस्पक्ष भुमी का आदा करने एवं निर्वाचन प्रक्रिया को शांती पून कराने के संबंध में यह प्रशिक्षन दिया गया इस दोरान अधिकारियों एवं पुलिस कर्मियों को विशेश कानूनी प्रवधानों आदर्श अचार सहीता के लागू होने पर कानूनी करवाई समवेधनशील वा अति समवेधनशील शेत्रों को प्रमुख करवाई के बारे में सभी को अवगत करा दा तो दियुसी ट्रेनिंग हम लोग कर रहे हैं इसमें क्योंकि अदर्श अचार सहीता लागू होने वाली है उस दोरान हम लोगों को किस तरीके से क्या-क्या ड्यूटीज रहेंगे क्या जिम्यदारिया रहेंगे साथ-साथ आने वाले एलक्षिंस में पोलिंग डे और उसके बाद जब तक मदगर्णा नहीं हो जाती है तब तक क्या हम लोगों की किस तरीके रिस्पॉंसरीटीज रहेंगी इस सेसंदन में एक ट्रेनिंग हम लोगों के राइपर में होग थी उसी को फिर नीचे थाने इस तर तक सिकलाइट के लिए सब को गुलाया गया था कल भी एक सेशन लिया गया है आज दूसरा सेशन है दो दिन पी ट्रेनिंग आज ये कंप्रेट हो जाए ब्यूरो रिपोर्ट ग्रैंड न्यूज